हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका वापस से chai aur Code में। उम्मीद करता हूँ आपकी भी चाय एकदम तैयार होगी, Code हमारा तैयार है। तो सबसे पहले तो आपको मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बता दूँ कि हमारा बेसिक्स ओवर हो गया है javascript का। हाँ जी, आपको भी जान के खुशी होगी, मुझे भी बता के बहुत खुशी हुई है, क्योंकि ये जितना भी बेसिक्स था मैंने थोड़ा सा डिफरेंट अप्रोच लिया है। जितने भी मार्केट में javascript के कोर्स अवेलेबल है या जितने भी मैंने कोर्सेज बनाए, बहुत कोर्सेज बनाए मैंने, तो जितने भी मैंने कोर्सेज बनाए उन सबसे मैंने एक डिफरेंट अप्रोच लिया था यहाँ javascript का, जहाँ पे मैंने कुछ फाउंडेशन पे ज़्यादा फोकस किया था। और अभी तक हमने कोई कंडीशनल नहीं स्टार्ट करा, कुछ कंट्रोल स्टार्ट नहीं करा कि किस तरह से हम प्रोग्राम को कंट्रोल दे सकते हैं कि कुछ एग्जीक्यूट हो कुछ एग्जीक्यूट ना हो, वो सारा काम हमने नहीं किया था। बट अब आप देखेंगे कि वो सारा काम एक्चुअली में बहुत आसान है, क्योंकि आपका फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग है, आपको डेटा टाइप्स बहुत अच्छे से पता है, हमने काफ़ी इन डेप्थ डिस्कशन किया है हर के बारे में, और आपको ये भी पता है कि एग्जीक्यूट कैसे होता है कोई भी Code javascript के अंदर। तो इसी वीडियो के साथ आप मान लीजिए कि आपका बेसिक्स हो गया कवर। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा रहने वाला है क्योंकि हम एक ही वीडियो के अंदर कोशिश करेंगे कि हमारे सारे कंट्रोल फ्लो को हम कंप्लीट कर दें। कंट्रोल फ्लो में इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कुछ भी नहीं होता है, सिंटैक्स होता है, थोड़ा सा डिस्कशन करने की ज़रूरत है, लेकिन इतना भी नहीं है कि उसके लिए दस वीडियो बनाया जाए या फिर उसके लिए पाँच घंटे का एक लेक्चर बनाया जाए, क्योंकि बात समझ में आनी चाहिए, उसको रिपीट करने की दस बार ज़रूरत नहीं होती है। दस बार रिपीट कर करके तो मैं इस वीडियो को भी दस घंटे का बना दूंगा, बट वो काम नहीं करेंगे हम यहाँ पे, क्योंकि प्रिसाइज कंटेंट जाना चाहिए, आपको मज़ा आना चाहिए, आपका टाइम भी तो वैल्यूबल है। हज़ार घंटे का कंटेंट पढ़ के क्या करोगे, कंप्लीट करना है नहीं करना है कभी, या फिर बस यही देखना है कि कौन सा वीडियो सबसे ज़्यादा बड़ा है। तो शुरू करते हैं हम। वापस से हम हमारे गिटहब के ऊपर ही हैं, सारा Code यहीं लिखते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा Code आपको दे पाएँ और ईजिली पुश हो जाए। तो यहाँ पे बनाते हैं हमारा नया फोल्डर, ज़ीरो फोर नाम से बना लेते हैं हम यहाँ पे। और ये जो है पूरा का पूरा हमारा, इसको लॉजिक कंट्रोल भी बोलते हैं या फिर कंट्रोल फ्लो भी बोलते हैं। हम इसको कंट्रोल फ्लो बोलेंगे यहाँ पे। तो कंट्रोल फ्लो ये हमारा फोल्डर है और इसके अंदर हम फाइल्स बना लेंगे अलग-अलग नाम से, जैसे जैसे ज़रूरत पड़ेगी। अभी वन डॉट जे एस नाम से हम यहाँ पे बना लेते हैं, ठीक है। ये हमारी हो गई बेसिक फाइल। तो अभी तक हमने जितना Code लिखा है, आप कोई भी फाइल खोल के देखिए, जैसे फंक्शन हो गया, स्कोप हो गया, एरो हो गया, जो भी हमने देखा था, तो सभी के अंदर कुछ भी ऐसा नहीं कि आपका Code कहीं रन नहीं हो रहा है। कमेंट करा है हमने, बट हमने ये लिख दिया तो ये पूरा का पूरा ही Code एग्जीक्यूट हो रहा है। ये यहाँ पे हमने कुछ भी लिख दिया तो ये Code भी पूरा एग्जीक्यूट हो रहा है। अब समस्या ये है कि हमेशा पूरा Code एग्जीक्यूट नहीं होना चाहिए, पूरा Code कंडीशनल बेस पे रन होना चाहिए। जैसे आप लॉग इन हो तो आपके पास कोई Code रन होना चाहिए, आप लॉग आउट हो तो आपके पास कोई और Code रन होना चाहिए। तो इसी को बोला जाता है पूरा कंट्रोल फ्लो या फिर लॉजिक फ्लो। बहुत ही आसान है, बहुत ही बेसिक्स है, आपको एक बार में सब समझ में आ जाएगा क्योंकि आपको बूलियन वगैरह ये सारे डेटा टाइप बहुत आसानी से पता है। तो पहला जो हमारा कंट्रोल फ्लो है वो है सबसे बेसिक इफ स्टेटमेंट. अब ये इफ स्टेटमेंट कैसे काम करता है, आप सबसे पहले लिखते हैं इफ, कीवर्ड है, उसके बाद आप लगाते हैं पैरेंथेसिस, उसके अंदर आप लिखते हैं कंडीशन।
एक कंडीशन आ गई, उसके बाद आप स्कोप ओपन करते हैं, क्योंकि स्कोप के बारे में हमने इतना डिस्कशन कर लिया तो आपको पता है करली ब्रेसेस से ये आ गया स्कोप। तो बस इतना सही है। अब इसके अंदर आपको देखना है क्या है कि यहाँ पे जो कंडीशन है ये एक्चुअली में होनी चाहिए ट्रू, तो ही आपका जो इंटरनल Code है इस स्कोप के अंदर वो एग्जीक्यूट होगा। बाहर का Code तो ऑब्वियसली बात है एग्जीक्यूट होगा ही होगा, लेकिन अगर यहाँ पे कोई भी वैल्यू आ जाती है फॉल्स, आप लिटरल फॉल्स भी लिख सकते हैं, तो इसके अंदर कंडीशन के अंदर नहीं जाएंगे हम। बस इतनी सी बात है। ट्रू है तो अंदर का Code एग्जीक्यूट करेंगे, अगर ट्रू नहीं है तो Code एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। ये ध्यान रखिएगा बस कि अगर इस तरह का आपके पास कोई स्टेटमेंट आता है कभी कि हमने सपोज करो फॉल्स लिख दिया तो इसके अंदर का Code एग्जीक्यूट होगा क्या, तो बस आपको लिखना है कि लाइन नंबर सेवन से लेके जब भी जितना भी स्कोप है, जितना भी स्कोप है वो सारा का सारा Code एग्जीक्यूट नहीं होता है। बस इतनी सी कहानी है और यही मेजर है आपके पास। अच्छा, ये जो कहानी ये ट्रू इवैल्यूएट कैसे होगा, हाँ ये भी तो एक क्वेश्चन है। तो देखिए डायरेक्ट ट्रू लिखना तो कोई सेंस है नहीं, क्योंकि ऐसा काम तो होगा नहीं। लेकिन कई बार क्या होता है, आप इसमें कंडीशंस चेक करते हैं। जैसे सबसे बेसिक कंडीशन हमने चेक कर लिया कि टू टू के इक्वल है, ऑब्वियसली बात है। तो इसी तरह के आपको कंपैरिजन करने पड़ेंगे। अब कंपैरिजन किस तरह के हो सकते हैं, सपोज करिए आपने यहाँ पे आए, आपने एक कोई कंडीशन ली है, तो यहाँ पे हमने लिया है is user is user logged in. अब इसके अंदर आपने क्या लिख दिया, इसके अंदर आपने लिख दिया ट्रू। अब ऑब्वियसली बात है इस वैल्यू को आप इवेलुएट कर सकते हैं। तो हमने कुछ कॉम्प्लेक्स मेथड से उसको देखा है पहले कि यूज़र लॉग्ड इन है या नहीं है, और उसके हिसाब से हमने उसको लॉग इन दे दिया है। अब ये जो कंपैरिजन है यहाँ पे, ये थोड़ा सा आ, हमें समझना पड़ेगा कि कंपैरिजन कैसे कैसे आ सकता है। तो देखिए कंपैरिजन के कुछ ऑपरेटर्स होते हैं, बेसिक आपको मैं बताता हूँ कितने होते हैं, फिर उनको कमेंट कर देंगे। देखिए ये तो है आपका लेस देन, जब आप कंपेयर करते हैं कोई भी वैल्यू किसी से लेस देन है या नहीं है। इसी तरह से आपके पास ग्रेटर देन भी है, तो आपने सपोज करिए पूछा कि कोई वैल्यू किसी से बड़ी है या नहीं है। आपने ये भी पूछा कि कोई वैल्यू किसी के बड़ी या फिर बराबर तो नहीं है, क्योंकि ये कंडीशन भी कई बार आती है। वहाँ पे हम क्या पूछते हैं, सपोज करिए आप इटरेट कर रहे हैं, लूप लगा रखा है आपने, तो वहाँ पे भी आप कुछ कंडीशन चेक कर रहे हैं या फिर किसी भी तरह से कंडीशन चेक कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपने लिखा कुछ इस तरह से कि क्या टू लेस देन टू है क्या। तो ऑब्वियसली बात है ये करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है, क्योंकि टू टू से छोटा थोड़ी ना है, वो उसके बराबर है। तो इसलिए वहाँ पे ये कंडीशन, ये ऑपरेटर हम यूज़ करते हैं कि दो चेक एक साथ कर देता है ये, या तो वैल्यू छोटी होनी चाहिए या फिर वैल्यू बराबर होनी चाहिए, तो दोनों कंडीशन में आपको ट्रू रिजल्ट देता है। अब इसी तरह से ग्रेटर देन है तो चेक है तो ऑब्वियसली बात है लेस देन और इक्वल टू भी चेक करेगा। और इसके अलावा एक होता है आपका डबल इक्वल, ये ध्यान रखिएगा ये जो सिंगल इक्वल है ये ऑपरेटर असाइनमेंट का है, हमने ट्रू वैल्यू को असाइन करा है इस लॉग्ड इन के अंदर। लेकिन जब हम टू इक्वल्स लिखते हैं तो इसका मतलब है हम चेक कर रहे हैं कि क्या वो बराबर है क्या, उसके इक्वल है क्या। और इसी तरह से आपके पास नॉट इक्वल भी आता है, क्या टू टू के बराबर नहीं है, तो इस तरह से भी कंपैरिजन चेक करते हैं। जैसे मैं चेक करना चाहता हूँ क्या थ्री लिखना चाह रहा हूँ क्या ये थ्री बराबर नहीं है टू के, ऑब्वियसली बात है, करेक्ट बात है। तो ये नेगेटिव स्टेटमेंट आप कई बार देखेंगे जिसके अंदर आप नेगेटिव चेकिंग भी करते हैं। देखिए आंसर ट्रू आना चाहिए, वैल्यू चाहे आप नेगेटिव चेक करिए चाहे पॉजिटिव चेक करिए, एंड ऑफ द डे अब इसका रिजल्ट क्या आएगा, क्या थ्री, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि थ्री टू के बराबर नहीं है, तो ऑब्वियसली बात है, करेक्ट बात है। तो ये अगर आप कंडीशन लगाते हैं यहाँ पे, इसको कट करते हैं हम यहाँ पे, यहाँ पे इसको हमने लगा दिया, तो ये जो हमारा स्टेटमेंट है क्या थ्री टू के बराबर नहीं है, बिल्कुल हाँ सही बात है, एकदम ट्रू। तो इसका इवेल्युएशन जो होगा वो आएगा ट्रू, तो आपका जो भी Code है लाइन नंबर फाइव के अंदर वो एग्जीक्यूट होगा। ठीक है, इसी तरह से एक और हमारे पास डेटा टाइप आता है जो कि ट्रिपल इक्वल है। अब ट्रिपल इक्वल क्या करता है, ये आपका टाइप भी चेक करता है। यानी कि फॉर एग्जाम्पल अगर आपने इस तरह से दिया क्या टू इक्वल है इस टू के, तो क्या होगा। तो देखिए मैं आपको इसको करके बताता हूँ क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ है। इसको हम कर देते हैं कमेंट और इसको लेके जाते हैं हम यहाँ पे और देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है। तो यहाँ पे हम कॉन्सोल लॉग लिख लेते हैं, एक कॉन्सोल लॉग, और इसको बोलते हैं एग्जीक्यूटेड। ठीक है, कोई सा भी आप वैल्यूज़ दे दीजिए। हमने ओपन करा हमारा टर्मिनल, जाते फोल्डर के अंदर हमारा बेसिक्स तो हो गया, अब ज़ीरो फोर के अंदर जाते हैं और एक ही फाइल है, इसको रन किया तो ऑब्वियसली बात है रन तो मैंने डायरेक्ट ही कर दिया है। ठीक है, इसके अंदर जाते हैं और इसके बाद नोड से हम रन कर लेते हैं इस फाइल को। तो देखिए हमारे पास आ रहा है एग्जीक्यूटेड। अब देखने वाली बात यह है इंटरेस्टिंग कि टू टू के बराबर तो नहीं है, क्योंकि एक तो स्ट्रिंग डेटा टाइप है और एक आपका नंबर डेटा टाइप है। तो इस स्पेशल कंडीशन के लिए ही जब आपको डेटा टाइप भी इंपॉर्टेंट है कि मुझे सिर्फ नंबर की वैल्यू से मतलब नहीं, उसका टाइप भी सेम होना चाहिए, तो उस टाइप चेकिंग के लिए आपके पास आता है स्ट्रिक्ट इक्वल, जिसको बोलते हैं ट्रिपल इक्वल। अब आपने ट्रिपल इक्वल लग के जैसे ही सेव किया और अब आप इसको रन करेंगे तो कुछ भी नहीं एग्जीक्यूट हुआ, क्योंकि आउटसाइड में हमने कुछ लिख ही नहीं रखा था। तो ये बड़ा बेसिक सा है। इसी तरह से आपके पास अगर आपको स्ट्रिक्ट चेकिंग करना है और एंटी पैटर्न में चेकिंग करना है तो एक्सक्लेमेटरी साइन और दो इक्वल, ये नेगेटिव साइन चेक कर लेता है। जैसे कि मैंने अभी आपको एक और बताया था इस तरह से कि सपोज करिए मैं चेक कर रहा हूँ क्या टू नहीं है इक्वल थ्री के, तो ऑब्वियसली बात है करेक्ट स्टेटमेंट है। तो इन केसेस में क्या होगा, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है स्टार्टिंग में जब लोग सीखते हैं कंडीशनल्स वगैरह को, क्योंकि ये जो नेगेटिव साइड है ये समझने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। बट हमेशा ये ध्यान रखिएगा कि इस, ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के अंदर जो भी आंसर आएगा वो आपका ट्रू या फॉल्स की फॉर्मेट में होता है। ठीक है, तो ये हो गई हमारी बेसिक सी बात। अब इन ऑपरेटर्स को हम थोड़ा सा और इन डेप्थ देख लेते हैं। तो अभी तो हमने यहाँ पे लिखा था इज़ लॉग्ड इन, बट एक सबसे बेसिक सा देख लेते हैं। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं टेम्परेचर। तो सपोज़ करिए आप टेम्परेचर आज की डेट में है कुछ 41 डिग्रीज हो रखा है यहाँ पे। तो इसी तरह से आपको कंडीशन चेक करनी है, तो आपको सपोज़ करिए चेक करना है, तो हमने यहाँ पे चेक कर लिया कि हमारा जो टेम्परेचर है क्या वो लेस देन 50 है क्या अभी। तो अगर लेस देन 50 है तो ठीक है, हम कॉन्सोल लॉग में क्या लिखना चाहते हैं, सिंपली लेस देन 50। और अगर नहीं है तो आउटसाइड में आप लिख दीजिए यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने सिंपली कॉन्सोल लॉग लिया और लिख दिया कि temperature is greater than 50। अब यहाँ पे गौर से देखिएगा क्या क्या एग्जीक्यूट होता है, क्योंकि क्या क्या एग्जीक्यूट होगा इस पे बहुत सारी चीज़ें निर्भर करेगी। तो पहले एक बार सेव करके इसको रन करते हैं। तो देखिए टेम्परेचर लेस देन 50 बिल्कुल सही बात है, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर हमने 50 से नीचे लिया है। लेकिन ये जो कॉन्सोल लॉग है ये तो एग्जीक्यूट होगा ही होगा, क्योंकि इसका इफ स्टेटमेंट से कोई लेना देना है नहीं, ये उसकी बाउंड्री के अंदर है ही नहीं। तो इसी तरह से आप चेक करिएगा और ध्यान में रखिएगा। अब आपको सपोज करिए स्ट्रिक्टली 51 ही चेक करना था, तो हम ट्रिपल इक्वल लगा के और यहाँ पे 41 ही चेक कर लेते हैं। तो उस केस में भी एकदम सेम रिजल्ट आएगा आपके पास कि टेम्परेचर लेस देन 50 है और टेम्परेचर ग्रेटर देन 50 भी है। तो इनमें से सही बात क्या है? इस केसेस में ऐसी सही बातें पता लगाने के लिए हमारे पास एक और कीवर्ड होता है जिसको हम लिख बोलते हैं एल्स। तो एल्स में लिखने में और नहीं लिखने में अंतर ये है कि ये कंडीशनल कोड है, यानी कि सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि या तो ये एग्जीक्यूट होगा या ये एग्जीक्यूट होगा। यहाँ पे लिखने के बाद आप जो लिखते हैं, सपोज करिए यहाँ पे आप कुछ भी लिखते हैं, वो तो 100% एग्जीक्यूट होना ही है, ये तो एग्जीक्यूट होगा ही होगा। यहाँ पे हमारे पास कंडीशनल टेस्ट होता है, या तो ये रन होगा या ये रन होगा। अभी हमने देखा प्रॉब्लम कि 41 दोनों जगह प्रिंट हो रहा था कि हाँ लेस देन 50 भी है और ग्रेटर देन 50 भी है, ये तो सही बात नहीं है। तो या तो हम इस ब्लॉक के अंदर जाएंगे या फिर हम इस ब्लॉक के अंदर जाएंगे। ये जो यहाँ पे कंडीशनल चेकिंग है वो यही काम करता है। तो सेव करके इसको रन करते हैं दोबारा से, देखते हैं हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई। तो हाँ, अभी लेस देन 50 है, ये तो एग्जीक्यूट होना ही होना था। अभी सपोज करिए हम चेक कर रहे हैं कि आप 40 से ज़्यादा है, कम है, क्या है, तो ऑब्वियस सी बात है उस हिसाब से हमें रिजल्ट मिल जाएगा। अब टेम्परेचर ग्रेटर देन 50 है, ठीक है, तो हमने 40 से चेक करा तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे हमने मैसेज चेंज नहीं करा, बट बात यह है कि यहाँ से हमारा कौन सा पीस ऑफ कोड एग्जीक्यूट हो रहा है, लाइन नंबर 8 का या लाइन नंबर 6 का, ठीक है। अब यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग चीज़ आती है, इसको हम थोड़ा सा कमेंट कर देते हैं ताकि आपके पास रहे, ठीक है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है, ये स्कोप रिलेटेड है और javascript के अंदर स्कोप आपको समझ में आना ज़रूरी होना चाहिए। तो सपोज़ करिए मैंने आपके लिए लिखा है एक स्कोर यहाँ पे, और स्कोर के अंदर मैंने आपको दे दिया है 200 पॉइंट्स, ठीक है। खुश हैं 200 पॉइंट्स में, <laughs> ठीक है। उसके बाद मैंने एक कंडीशनल लिखा और उस कंडीशनल में चेक करा कि ये जो स्कोर है क्या वो ग्रेटर देन है 100 से। ऑब्वियस सी बात है होगा ही होगा क्योंकि ऊपर 200 असाइन कर दिया है। यहाँ पे आके मैंने एक और वेरिएबल दे दिया है आपको, जिसके अंदर मैंने आपको दे दिया एक पावर, ठीक है। अब उस पावर की वैल्यू क्या है कि आप फ्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सपोज कर लीजिए ऐसा आप एक प्रोग्राम बना रहे हैं कोई, तो उसके अंदर मैंने कहा कि कॉन्सोल लॉग करते हैं और देखते हैं कि यूज़र के पास पावर क्या है। तो बैकटिक्स यूज़ कर लेते हैं, ज़्यादा आसान रहेगा। तो यूज़र पावर और ये लगा लेते हैं हम डॉलर साइन, ये लीजिए, और यूज़र की पावर देखते हैं क्या आती है उसके पास, और ये हमने लगा दिया पावर। तो अभी तक के Code में कोई प्रॉब्लम नहीं है, एज इट इज़ रन होगा। ये Code तो आपने अज्यूम कर लिया होगा कैसे रन होगा। प्रॉब्लम कहाँ पे आती है कि आप जब इस लाइन को कॉपी करेंगे और इस इफ़ के बाहर ले जाएंगे, यहाँ पे आने वाली है प्रॉब्लम। इसको रन करते हैं तो यहाँ पे क्या आया कि पावर इज नॉट डिफाइंड. ये कहानी है स्कोप की। जैसे कि मैंने आपको बताया था, स्कोप होता है javascript के अंदर, हमारा ग्लोबल स्कोप भी होता है, फिर एक फंक्शनल स्कोप भी होता है। तो जितनी बार ये करली ब्रेसेस ये लगते हैं, इनका एक अलग स्कोप काउंट होता है। अब स्कोप काउंट करने से क्या होता है कि जो भी वेरिएबल वगैरह यहाँ डिक्लेयर होंगे उनका स्कोप बस इतना ही है, जैसे ही वो पार्ट हमारा ख़त्म हो जाता है तो वो वेरिएबल या जो भी आपने डिक्लेरेशन किया है वो उस स्कोप के बाहर आपको एग्जीक्यूशन में नहीं मिलते हैं। और यही रीज़न है कि पूरी इस जर्नी के दौरान मैंने आपको कॉन्स्ट और लेट के बारे में बताया, क्योंकि जैसे ही आप वॉर कीवर्ड यहाँ पे लिखेंगे तब आती है प्रॉब्लम। क्या प्रॉब्लम? कि ये जो फ्लाई है अब ये बाहर भी एक्सेस हो रहा है, तो ये जो वॉर है इसका स्कोप है कंप्लीटली ग्लोबल, और ऐसा नहीं होना चाहिए। अभी के लिए ठीक लग रहा है कि प्रोग्राम में एरर नहीं आया, क्योंकि ज़्यादातर लोग एरर से ही डरते हैं कि एरर नहीं आना चाहिए, बस चाहे कुछ भी हो जाए। बट एक्चुअली में आगे जाके आप देखेंगे कि एरर ज़्यादा अच्छा है। ये एक वेरिएबल कभी भी स्कोप के बाहर निकलना ही नहीं चाहिए था, तभी हमारा Code सेफ रह पाएगा। तो इसी तरह से अब कोई भी वार यूज़ नहीं करता, लेट यूज़ करिए, कॉन्स्ट यूज़ करिए, तो इन दोनों कीवर्ड्स में ये स्कोप का प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए पावर इज नॉट डिफाइंड, ये एरर आना ही चाहिए था। ठीक है, तो ये हो गया आपका ब्लॉक स्कोप। अच्छा, यहाँ पे क्या है, एक शॉर्ट हैंड नोटेशन भी होता है, इसको भी हम कमेंट कर देते हैं। कमेंट काफ़ी करते जाएंगे हम क्योंकि आगे बढ़ते जाएंगे उसमें, और ये एज आपके नोट्स एक्ट करेंगे। तो जब भी नोट्स चाहिए तो अब ऐसे कॉपी खोल खोल के नोट्स मत लिखिएगा, पुराने ज़माने में करते थे वो लोग, कब तक कॉपी में Code लिखेंगे, वहाँ एग्जीक्यूट तो होता नहीं है। ये नोट्स लेने का फ़ायदा ये है कि आप कभी भी आइए, उतना पोर्शन अनकमेंट करिए और समझ लीजिए उसको फटाफट। बट फिर भी अगर आपको लगता है कि आपको छोटे बच्चों की तरह ही सीखना है कि वो कॉपी खोल खोल के अभी भी देखना है, तो देखिए, मैं तो मना नहीं करूँगा, बट ठीक है, प्रेफर करिए नोट्स यहीं पे बनाइए। अब हम आते हैं हमारे शॉर्ट हैंड नोटेशन पे। तो शॉर्ट हैंड पे अभी क्या लिख रहे थे हम, इसी तरह से इफ़ कंडीशन लिख रहे थे, लेकिन एक शॉर्ट हैंड नोटेशन भी होता है। जैसे सपोज करिए हमने यहाँ पे वापस से एक कांस्टेंट डिक्लेयर करते हैं। जैसे सपोज करिए बैलेंस, आपका बैलेंस है थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि आपका बैलेंस थाउजेंड से नीचे है क्या है। अभी देखिए ये डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट है, कैसे होता है। तो सपोज करिए मैं बैलेंस चेक कर रहा हूँ, ये मैंने चेक करा बैलेंस, क्या आपका बैलेंस ग्रेटर देन है फाइव हंड्रेड रुपीज़ से तो हम इस तरह से एग्जीक्यूट कर देते हैं। बट कई बार आपको दिखेगा कि ये स्कोप नहीं यूज़ करते हैं आप, इसी तरह से डायरेक्ट यहाँ पे लिख देते हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे डायरेक्ट भी लिख सकते हैं कॉन्सोल लॉग और यहाँ पे लिख दीजिए कोई भी टेस्ट, तो ऑब्वियसली बात है वो टेस्ट एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो अब आप कहेंगे अच्छा यहाँ पे तो हमने कर्ली ब्रेसेस लगाए नहीं, तो फिर स्कोप क्या है? ये इसको बोलते हैं इम्प्लिसिट स्कोप, यानी कि मान लिया है मैंने कि स्कोप है ये, लेकिन एक ही लाइन में एग्जीक्यूट होता है। नोटिस करिए यहाँ पे ऑटोमेटिक सेमी कॉलन आया क्योंकि एक ही लाइन में एग्जीक्यूट होता है इस तरह से। आप यहाँ पे मल्टीपल लाइंस नहीं लिख सकते, हालांकि लिखने का तरीका है कि कैसे लिख सकते हैं। कई लोग लिखते भी हैं कि यहाँ पे एक कॉमा लगा देते हैं और कॉमा लगाने के बाद आप एंटर करके लिख सकते हैं या फिर उस सेकेंड लाइन में भी लिख सकते हैं। तो सपोज़ करिए मैंने यहाँ पे एक और लॉग लिख दिया है और उसके बाद लिख दिया है, सपोज़ करिए यहाँ पे मैंने लिख दिया टेस्ट टू। ये सेमी कॉलन ज़रूर लगाइएगा, कॉमा लगा के आप ऐसे मल्टीपल लाइंस लिख सकते हैं और उसका स्कोप भी सेम ही रहता है, टेस्ट और टेस्ट टू। बट ये बहुत ही बहुत ही अनरीडेबल Code है। इस तरह का कॉमा लगा के इस तरह से लिखना या फिर आपने सपोज करिए इस तरह से लिख दिया, ये बहुत ही इमेच्योर Code है, कोई भी नहीं लिखता है, कोई रेकमेंड भी नहीं करेगा। अगर आप अच्छी कंपनी में लिख रहे हैं तो आपके पास वापस से आ जाएगा कि प्लीज़ इस Code को रीराइट करके दीजिए, आपने जो कॉमा सिंटैक्स लगाया ये बिल्कुल अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। आपने हालांकि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होशियार बनने के लिए लगा तो दिया है सबको इम्प्रेस करने के लिए, बट कोई भी इम्प्रेस हुआ नहीं है, सब आपको कह रहे हैं ये क्या करके लाए हो। तो इसी तरह से ये मत करिएगा कभी भी। मैं कमेंट यहाँ पे छोड़ देता हूँ ताकि आपको पता रहे कि हाँ इस तरह से नहीं करना है। ठीक है, ये हो गया हमारा बेसिक काम कि किस तरह से इफ़ और एल्स काम करते हैं। हाँ जी, तो इतना हो गया हमारे पास बेसिक। अब हम थोड़ा सा और यहाँ पे काम करते हैं। तो सपोज़ करिए हमने यहाँ पे अपना बैलेंस हज़ार ही रख लिया है और अब हम थोड़ा सा नेस्टिंग के बारे में बात करते हैं। देखिए अभी तक तो हमने सिर्फ एक बेसिक लिया, इफ़ लिया, एल्स लिया, लेकिन कई बार क्या होता है आपको मल्टीपल कंडीशंस चेक करनी होती है। सिर्फ इतना ही नहीं कि या तो ये हो या फिर ये हो, दो तीन कंडीशन भी हो सकती है हमारे पास में। तो दो तीन कंडीशंस को हम चेक करके देखते हैं कि कैसे करते हैं। तो सबसे पहले तो आप लिखिए इफ़ यहाँ पे और इसके अंदर कंडीशन लिखनी है। तो सपोज करिए मेरे को चेक करना है बैलेंस। ठीक है, अब मैं बैलेंस को यहाँ पे लेके आते हैं और चेक करते हैं कि ये बैलेंस है, क्या ये बैलेंस लेस है या फिर ग्रेटर मान लेते हैं क्योंकि ग्रेटर में ईजिली समझ में आ जाएगा। क्या ये ग्रेटर देन है 500 से? ठीक है, अब 500 से अगर ये ग्रेटर है तो हमें कोई Code रन करना है। तो ठीक है, इसको हम थोड़ा सा और अच्छा एग्जाम्पल बनाते हैं। तो सपोज करिए आपको दिखाते हैं। तो पहले बार मैंने चेक करा है लेस देन है क्या, तो ये रखा हमने और इसको बोला <clears throat> लेस देन। तो ऑब्वियस सी बात है ये 500 से कम तो नहीं है, लेकिन हमें और भी चेक करना है। तो सिर्फ एल्स लिख के हम दूसरा पोर्शन एग्जीक्यूट नहीं करना चाहते, हम यहाँ पे और कंडीशंस को टेस्ट करना चाहते हैं। तो हमने एक और एल्स इफ स्टेटमेंट लगा दिया और यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं कि क्या हमारा ये जो बैलेंस है <clears throat> क्या ये सेवन फिफ्टी से कम है क्या? आ, तो सेवन फिफ्टी हमने एक और कंडीशन चेक कर दी और यहाँ पे लिख देते हैं कि ये लेस देन फाइव हंड्रेड है। तो इसी तरह से हम इसको कॉपी कर सकते हैं और पेस्ट कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पे क्या चेक कर लिया है, क्या ये सेवन फिफ्टी से लेस है क्या? <clears throat> आपको अगर चाहिए तो इसी तरह से आप एल्स लगा के और भी कंडीशन चेक कर सकते हैं कि सपोज़ करिए मैंने एक और चेक करा और यहाँ पे हम एक और बार चेक कर लेते हैं <clears throat> कि क्या हमारा बैलेंस लेस देन नाइन हंड्रेड है क्या। तो अगर उस केस में है तो हम इसको कॉपी कर लेते हैं यहाँ से और पेस्ट कर देते हैं। और अगर इनमें से कुछ भी नहीं है तो फाइनली हमारा एल्स तो एग्जीक्यूट होगा ही होगा। यहाँ पे सीधा आप डायरेक्ट एल्स लिख सकते हैं, वहाँ पे कंडीशन चेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो हम यहाँ पे भी पेस्ट कर देते हैं इसको। तो इसको बोल देते हैं कि लेस देन ट्वेल्व हंड्रेड है। तो इस तरह से हम चेक कर सकते हैं। अभी देखिए हमारा बैलेंस तो हज़ार है, तो क्या होगा, इसके अंदर क्या Code रन होगा, तो वो भी हम समझ लेते हैं कि थोड़ा सा हमारे पास यहाँ पे डिफिकल्ट स्टेटमेंट है, कैसे रन होगा। तो इसने बोला लेस देन ट्वेल्व हंड्रेड, तो ऑब्वियस सी बात है हमारा फाइनल वाले एग्जीक्यूट हुआ है कि देखिए पाँच सौ से तो ऊपर था बैलेंस, सेवन फिफ्टी से भी ऊपर था, नाइन हंड्रेड से भी ऊपर था, तो फाइनली हमारे पास बारह सौ आया, ट्वेल्व हंड्रेड, कि आपका जो ये है ट्वेल्व हंड्रेड से ऊपर है। ठीक है, अब ये तो हो गया आपका बेसिक कि आप ठीक है मल्टीपल कंडीशंस में चेक कर सकता हूँ, टेम्परेचर्स चेक कर सकता हूँ, यूज़र के बारे में चेक कर सकता हूँ, बहुत सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें। ठीक है, ये तो सारा Code हम कर देते हैं कमेंट, इसको भी कमेंट कर देते हैं। ये बेसिक if else है, इसमें ज़्यादा इतना कुछ कॉम्प्लिकेटेड है ही नहीं। अब इसको यूज़ करते हैं कि रियल लाइफ में किस तरह से यूज़ आएंगे आपके पास और कैसे आप काम करेंगे। तो ऑनलाइन आप शॉपिंग तो करते ही होंगे, कोर्सेज भी परचेज करते होंगे। तो सपोज़ करिए आपने किसी वेबसाइट पे अकाउंट बनाया, तो हम यहाँ पे लगा, लगाते हैं कि आपने बनाया यूज़र और यूज़र का अकाउंट बन गया है, तो आप लॉग्ड इन भी हो गए। तो हमारे पास एक फ्लैग था यूज़र लॉग्ड इन, हमने उसको कर दिया ट्रू। ठीक है जी। अब उसके बाद आपके पास कुछ UPI, debit card, credit card होगा, वो इन्फॉर्मेशन भी आप डालेंगे। तो हम क्या करेंगे, डेबिट कार्ड और उसको हमने कर दिया ट्रू कि डेबिट कार्ड है तो ही तो शॉपिंग करने देंगे और लॉगिन भी होना चाहिए, तभी तो हम उसको एक्सेस दे पाएंगे उस कोर्स का या किसी भी चीज़ का। तो यहाँ पे आप मल्टीपल कंडीशंस भी चेक कर सकते हैं इस इफ़ कंडीशन के अंदर। तो उस मल्टीपल कंडीशन में क्या होता है, जो भी कंडीशन आप लिख रहे हैं उन दोनों का स्टेटमेंट या तो ट्रू आना चाहिए, फॉल्स आना चाहिए। वो कैसे होता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो मैंने क्या बोला कि यूज़र लॉग्ड इन भी होना चाहिए और जैसे हम बोलते हैं ना, और क्या होना चाहिए, यूज़र के पास डेबिट कार्ड भी होना चाहिए, तो तो हम उसको अलाउ करेंगे शॉपिंग के लिए। तो यहाँ पे कौन सा लिख देते हैं, अलाउ टू बाय कोर्सेज। इसी केस में तो कोर्स बाय करने देंगे। अब इसको हम रन करते हैं तो ऑब्वियसली बात है आपको कोर्स परचेज करना अलाउ है। अब ये जो एंड स्टेटमेंट है क्या करता है, इस कंडीशन को भी चेक करेगा और इस कंडीशन को भी चेक करेगा। तो लेफ्ट और राइट दोनों कंडीशन के अंदर आपके पास ट्रू आना चाहिए, तो यहाँ पे ट्रू आ रहा है। अब सपोज करिए इसी तरह से आपको और भी कंडीशन अगर चेक करनी थी तो आप यहाँ पे एक और एम्परसेंड लगा सकते हैं, दो बार एम्परसेंड लगता है एंड स्टेटमेंट के लिए। तो जैसे बोलते हैं ना कि would you like to have What would you like to buy a phone and a cover. तो ऑब्वियसली बात है दोनों के लिए हम बोल रहे हैं कि मेरे को परचेज क्या करना है, एक फ़ोन भी परचेज करना है और एक कवर भी परचेज करना है। तो एंड जहाँ पे आए मतलब दोनों स्टेटमेंट ट्रू होने चाहिए। तो यहाँ पे सपोज करिए आपने लगा दिया टू इक्वल्स टू टू, तो ऑब्वियसली बात है अभी भी एग्जीक्यूट होगा ये Code क्योंकि आप अलाउ है। एक भी स्टेटमेंट अगर फॉल्स हो गया, जैसे कि मैंने यहाँ पे इसको फॉल्स कर दिया, तो क्या होगा, उस केस में हम उस Code के अंदर जाते ही नहीं है। तो इसी तरह से चेकिंग होती है कि यूज़र का ईमेल ठीक फॉर्मेट में भी होना चाहिए, वो लॉग्ड इन भी होना चाहिए, उसके पास डेबिट कार्ड भी होना चाहिए, तो इस तरह की डिटेल्स आती है। अब सपोज़ करिए इसी तरह से आपके पास और भी एक है, आ, हम लगा, लगा लेते हैं एक और स्टेटमेंट्स यहाँ पे। आ, हम इसको बोलते हैं लॉग्ड इन फ्रॉम गूगल, और गूगल पे आप सपोज़ करिए फॉल्स है कि आपने गूगल से लॉगिन नहीं करा, हो सकता है आपने ईमेल से लॉगिन करा है। तो क्या मुझे अब यूज़र को लॉगिन करने देना चाहिए? तो मैं देखूंगा कि या तो यूज़र लॉग्ड इन हो या फिर हम एक और वेरिएबल ले लेते हैं यहाँ पे, थोड़ा सा और आसान रहेगा समझने के लिए, जिसको हम बोलते हैं लॉग्ड इन फ्रॉम ईमेल, और इसको बोल देते हैं ट्रू। ठीक है, अब यूज़र या तो गूगल से लॉगिन होगा या ईमेल से लॉगिन होगा, बट दोनों ही केस में मुझे लॉगिन उसको करने देना है। तो मैं क्या करूंगा, इसको चेक करना है, तो इस बार एंड नहीं, इस बार मैं और से चेक करूंगा कि या तो वो गूगल से लॉगिन कर ले या फिर वो ईमेल से लॉगिन कर ले। उस केस में आप ये पाइप साइन यूज़ करते हैं, आपकी बैक स्पेस, बैक स्पेस जो की होती है उसके जस्ट नीचे होता है ये पाइप साइन, और दो यूज़ करते हैं। ये मल्टीपल कंडीशन को टेस्ट करने के लिए होता है। तो यहाँ पे मैं दूसरी कंडीशन भी ले आता हूँ, लॉग्ड इन फ्रॉम ईमेल। तो अब या तो लॉग्ड इन ईमेल से कर लो या फिर आप गूगल से कर लो। और यहाँ पे हम एक कॉन्सोल लॉग यहाँ पे लिख देते हैं यूज़र के लिए कि यूज़र लॉग्ड इन। तो इन दोनों में से एक भी ट्रू होगा तो ऑब्वियसली बात है यूज़र को लॉग इन करने देना है, करने देना ही चाहिए, क्योंकि ज़रूरत थोड़ा ना सभी गूगल से अकाउंट बनाए या सभी ईमेल से अकाउंट बनाए। तो ये हमारी मल्टीपल कंडीशन चेक होती है। ध्यान रखिएगा आप मल्टीपल और भी चेक कर सकते हैं कि इन तीनों में से एक भी कंडीशन हमारी सही हो जाए। तो सपोज करिए गेस्ट यूज़र था, उसके लिए आपने ये डायरेक्टली ट्रू लिख दिया यहाँ पे, या फिर एक और वेरिएबल बना के आपने लिख दिया कि गेस्ट यूज़र इस तरह से हमारे पास वैल्यू है, तो उस तरह से आप चेक कर सकते हैं। अभी हमारे पास गेस्ट यूज़र वैल्यू नहीं है तो उसको चेक कैसे करें, बट आप मल्टीपल चेक कर सकते हैं। आगे जाके आप कंडीशनल रेंडरिंग भी करेंगे इस तरह से। तो क्या होगा कि आप सिंपल सा बोलेंगे कि क्या यूज़र लॉग्ड इन है, अगर लॉग्ड इन है और उसके अलावा उसके पास टोकन भी है जो हमने सर्वर से उसको दिया है, तो उसको लॉगिन बटन मत दिखाओ, उस लॉगिन बटन की जगह उसका टेक्स्ट चेंज कर दो और लॉग आउट बटन दिखाओ। आगे जाके हम react वगैरह जब पढ़ेंगे, और वैसी बातें पढ़ेंगे, तो उस केसेस में हम इन सभी का यूज़ करेंगे, तब आपके सारे के सारे फाउंडेशंस और ये सब काम में आएंगे। ठीक है, ये तो हो गया हमारा बेसिक if else, अभी आपको समझ में आ गया है। अब ये जो कंट्रोल फ्लो है इसके अंदर आप देख रहे हैं कि कुछ पोर्शन को मैं Code एग्जीक्यूट करना चाह रहा हूँ, कभी कुछ हटाना चाह रहा हूँ इसी तरह से, तो इसके और भी फॉर्मेट्स होते हैं। तो एक और फॉर्मेट हम देखते हैं, वो देखेंगे हम नई वाली फाइल के अंदर। तो हम एक और फाइल यहाँ पे क्रिएट करते हैं जिसके अंदर हम लेके आते हैं स्विच।
अब ये बात नहीं है कि एक ही साथ हम बहुत सारा पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये बहुत आसान है। हमने इतना टाइम दे दिया है javascript को, तो इफ एल्स कंडीशन ये बहुत ही कॉमन सेंस कॉमन लॉजिक वाली चीज़ें हैं। हम कंडीशन चेक कर रहे हैं, फॉर्मेट हो सकता है आपके लिए नया हो, लेकिन चीज़ें तो आसान ही हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, अभी आपने देखा कि एक हमारे पास सिचुएशन थी जहाँ पे हम क्या बहुत सारा चेकिंग कर रहे थे। ये 500 से भी चेकिंग कर रहे थे, 750 से भी चेकिंग कर रहे थे, 900 से भी चेकिंग कर रहे थे, 1200 से भी चेकिंग कर रहे थे। तो इस तरह के केसेस थोड़े से आम है, थोड़े से कॉमन है कि कई बार एक वैल्यू है उसको मल्टीपल कंडीशन से आपको चेक करना है। तो उस केसेस में क्या होता है, हमारे पास एक स्विच केस स्टेटमेंट आता है। आगे जाके जब आप रीडक्स वगैरह ये सब पढ़ेंगे तो वहाँ पे ये बहुत काम में आता है, तो ऐसा नहीं है कि काम में नहीं लेना है। तो ये है हमारे पास स्विच केस। अब ये उसका सिंटैक्स होता है। तो सिंटैक्स के अंदर क्या है, आपके पास एक की है और उसके आप मल्टीपल वैल्यूज़ चेक करते हो। ये बेसिक सिंटैक्स है, मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ यहाँ पे ताकि ताकि आपके लिए लिखा रहे यहाँ पे, और हम बेसिक्स यहाँ पे चेक करके देख लेते हैं कि किस तरह से इसको लिखा जाता है। बहुत ही आसान है, बहुत ही बेसिक्स है। तो सपोज़ करिए मेरे पास एक वैल्यू लेते हैं हम यहाँ पे, मंथ की वैल्यू ले लेते हैं, ठीक है। तो आपके पास सपोज़ करिए मंथ है, वन से लेके वन जनवरी मान लेते हैं, इस तरह से आपके पास ये थर्ड मंथ है, तो जनवरी फरवरी मार्च, तो ऐसे करके ज़ीरो वन टू थ्री हम। अब ऑब्वियस सी बात है आपको ट्वेल्व मंथ के लिए चेक करना है तो एक एक इफ एल्स इफ एल्स कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, लेकिन ऑब्वियस सी बात है बहुत टाइम लगेगा। तो इसलिए ऐसी कंडीशंस में हम स्विच केस यूज़ करते हैं। तो स्विच के लिए सजेशन देखिए, ये टाइप कर दीजिए और ऑब्वियस सी बात है आपके पास सजेशन आ गया है। अब मुझे चेक करना है की के लिए। की क्या है, वो वैल्यू जो मुझे हर बार चेक करनी है। तो मंथ चेक करना है मुझे हर बार, तो मंथ को कॉपी करिए और की की जगह लिख दीजिए मंथ। ये की है, इस वैल्यू को चेक करो। तो एक तरह से आप ऐसे समझ सकते हैं कि बहुत सारे लॉक हैं आपके पास, एक आपके पास ये चाबी है, जिस चाबी जो भी ताला खुल जाएगा उस चाबी से उसके अंदर का Code एग्जीक्यूट कर देंगे। बोला था ना, बहुत आसान है। तो सपोज करिए पहला ताला नंबर वन हमारे पास क्या है, तो सपोज करिए यहाँ पे पहला ताला है आपका कि आप चेक कर रहे हैं कि वैल्यू वन के बराबर है या नहीं, ठीक है। अगर वन के बराबर है तो हम यहाँ पे कॉन्सोल लॉग करा देते हैं कि ये जो मंथ है हमारे पास कौन सा है, जनवरी। इसी तरह से आप क्या करिए, इसको पूरे को सिलेक्ट करिए, ब्रेक को भी सिलेक्ट करिएगा और प्रेस करिए शिफ्ट ऑल्ट की और डाउन एरो। अगर आप मैक पे हैं तो प्रेस करिए शिफ्ट ऑप्शन और डाउन एरो, तो मोस्टली विंडोज़ पे ही होंगे। तो शिफ्ट ऑल्ट प्रेस करके रखिए और डाउन एरो प्रेस करिए, तो इससे डुप्लीकेट हो जाता है। तो ये हो गया, हमने चेक कर लिया वन के लिए। अब वैल्यू हम चेक करते हैं टू के लिए, तो हमारे पास टू है तो जनवरी, और ये हो गया हमारे पास फेब। एक और चेक कर लेते हैं इसी तरह से, दो कर लेते हैं, तो ये डुप्लीकेट डुप्लीकेट, ठीक है। तो हमने यहाँ पे चेक कर लिया थ्री के लिए भी और यहाँ पे चेक कर लेते हैं फोर के लिए भी। तो जैन फेब, और यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं कि अगर ये है तो मार्च कर दो और ये है तो अप्रैल कर दो।
एक यहाँ पे जैसे हमने देखा था कि एल्स केस में होता है कि भाई कोई भी कंडीशन अगर इफ एल्स हमारी ट्रू नहीं हुई तो एल्स तो एग्जीक्यूट हो गई। इसी तरह से डिफ़ॉल्ट भी आता है यहाँ पे कि अगर कुछ एग्जीक्यूट नहीं हुआ या कुछ मैच नहीं हुआ तो ये डिफ़ॉल्ट केस हो जाएगा। तो डिफ़ॉल्ट केस मैच जो भी आपको एग्जीक्यूट करना है यहाँ पे Code वो आप लिख सकते हैं। तो अब इससे होगा क्या, इसको एक बार रन करते हैं हम यहाँ पे। तो नोड के अंदर ये स्विच को रन करते हैं तो देखिए मार्च यहाँ पे मैच हो गया है। ऑब्वियसली बात है मार्च ही मैच होना था क्योंकि वैल्यू यहाँ पे थ्री है, ठीक है। तो इसी तरह से हमारे पास किसी भी मंथ का आप मैच कर सकते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे कहानी है ब्रेक की भी आती है। ब्रेक बड़ा इंटरेस्टिंग है यहाँ पे। बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है कि जहाँ पे भी आपका की मैच हो गया है उसके बाद का सारा Code एग्जीक्यूट हो जाता है। तो प्रॉब्लम क्या आती है, जैसे सपोज करिए यहाँ पे मार्च मैच हो गया है और ये ब्रेक नहीं होता, इस तरह से कमेंट होता, तो उसके बाद क्या करता है, ये इन केसेस को मैच ही नहीं करता है। अब मॉडर्न जो लैंग्वेजेस आई है आज के दौर में, जैसे स्विफ्ट वगैरह जो अभी डिज़ाइन हुई है, उनके अंदर तो ऐसा नहीं होता है, बट ये ओल्ड स्कूल लैंग्वेज है थोड़ी सी। तो एक बार जहाँ पे भी केस मैच हो गया उसके बाद का सारा का सारा Code एग्जीक्यूट करता है एक्सेप्ट डिफ़ॉल्ट। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जाता है एक्सेप्ट डिफ़ॉल्ट, ठीक है। तो इसको सेव करते हैं और इसको रन करते हैं वापस से। तो देखिए मार्च भी आ गया, अप्रैल भी आ गया, इसीलिए ब्रेक लगाते हैं। तो ब्रेक क्या करता है, कंट्रोल फ्लो की हम बात कर रहे हैं तो उस कंट्रोल फ्लो को ब्रेक कर देता है कि इस तरह से मत करिए, ठीक है। अब यहाँ पे कई बार क्या होता है, यूजर्स कंफ्यूज हो जाते हैं जो भी नया Code लिख रहे हैं कि सपोज करिए अगर ये मंथ थ्री की जगह हमारे पास कोई स्ट्रिंग वैल्यू होती, जैसे सपोज करिए अप्रैल होता या फिर मार्च होता, तो इसको मैं कैसे कंपेयर करता। कोई दिक्कत नहीं है, जैसे आप इफ एंड कंडीशन में मैच करते हैं वैसे एग्जैक्टली सेम मैच करते हैं। इफ कंडीशन में अगर कुछ भी मुझे मैच करना होता है स्ट्रिंग के लिए तो मैं यहाँ पे स्ट्रिंग लिख देता हूँ, जैसे यहाँ पे मैंने किया था फोर्टी, वैसे मैं यहाँ पे उसको मैच कर लूँगा। तो इस केस के अंदर क्या करिए, केस के अंदर लिख दीजिए कि सपोज करिए आप मैच कर रहे हैं कि ये जैन, केस सेंसिटिविटी का ध्यान रखिएगा, एग्जैक्टली उसी से मैच करना है। तो केस अगर जैन है तो जैन प्रिंट कर दो। उसके बाद अगर आपका केस फेब है तो फेब प्रिंट कर दो। अगर आपका केस मार्च है तो मार्च प्रिंट कर दो। अगर आपका केस अप्रैल है तो अप्रैल प्रिंट कर दो। तो जिस भी वैल्यू से आपको उसको कंपेयर करना हो, चाहे वो स्ट्रिंग हो चाहे वो नंबर हो, उस हिसाब से आप देख लीजिए और उसको मैच करवा लीजिए। बहुत ही आसान है, इतना कुछ डिफिकल्ट था ही नहीं। तो देखिए वापस से मार्च आ गया। तो ज़रूरी नहीं है, बहुत सारे एग्जाम्पल्स में मैंने देखा है लोग बाग नंबर्स ही लेते हैं और नंबर्स के चलते हुए काफ़ी स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि अच्छा नंबर तो हो गया बट स्ट्रिंग आया तो कैसे मैच करूँगा, और कोई डेटा टाइप आया तो कैसे मैच करूँगा। कुछ भी नहीं, आपको सिर्फ डायरेक्टली बस उसको लिख देना है। फ़ायदा ये कि यहाँ पे हम ब्रैकेट में लगा के वो इक्वल इक्वल कंपेरेटर ऑपरेटर वगैरह ये सब हमें नहीं लिखने पड़ते हैं, ये बहुत ही बेसिक होता है। तो ठीक है, ये हो गया आपका कंट्रोल फ्लो। लेकिन अब आती है कुछ इंटरेस्टिंग बातें। अभी तक आपने देखा कि जितनी भी हमारी कहानी चल रही है, चाहे इफ एल्स में हो चाहे किसी में भी हो, वो चल रही है ट्रू और फॉल्स के ऊपर।
कि फाइनल जो रिजल्ट है, जैसे टू इक्वल इक्वल थ्री है, ये आना चाहिए या तो ट्रू या फॉल्स। तो यहाँ पे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट आता है जिसको बोलते हैं ट्रूथ ही वैल्यू और फॉल्स ही वैल्यू। देखिए ट्रू और फॉल्स तो स्ट्रिक्ट ट्रू और फॉल्स वैल्यू है, two equals equals two, obvious बात है तो ट्रू है, लेकिन कुछ वैल्यूज होती है जिनको अज्यूम कर लिया जाता है कि हाँ ये सही ही होगा या फिर ये गलत ही होगा। तो ऐसी भी कुछ वैल्यूज होती है, इंटरव्यूज में काफ़ी पूछी जाती है, तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है उसके बारे में जानना। तो आइए चलिए, उम्मीद करता हूँ आपको कोई आपत्ति नहीं होगी लंबे लेक्चर से, क्योंकि कुछ चीज़ें एक साथ अगर हो जाती है थोड़े लंबे लेक्चर से तो कर लेनी चाहिए। तो हम उसके लिए एक नया यहाँ पे फाइल बना लेते हैं और इसका नाम देते हैं ट्रूथी और फॉल्सी। तो ट्रूथी मैं दे देता हूँ यहाँ पे सिर्फ डॉट जे एस, ठीक है। अब ट्रूथी वैल्यूज़ फॉल्सी वैल्यूज़ का कॉन्सेप्ट कैसे आता है और कैसे काम करता है, ठीक है, बताते हैं आपको। तो सपोज करिए आपने डेटाबेस से कुछ क्वेरी करी और आपने पूछा कि यूज़र का ईमेल बताओ। अब डेटाबेस ने आपको यूज़र का ईमेल बता दिया H at the rate Hitesh dot A I, उसने कोई आपको ईमेल दे दिया, ठीक है, सपोज करिए। अब आपको उसके बेसिस पे यूज़र का ईमेल वहाँ पे प्रिंट करना था, ठीक है। अभी हम प्रिंट करना नहीं जानते कैसे हम वेब पे प्रिंट करेंगे, बट हम कंडीशन लगा के और कॉन्सोल लॉग में प्रिंट करके देख लेते हैं। तो मैंने क्या देखा कि हम क्या कर सकते हैं, सिर्फ इतना भी लिख सकते हैं कि अगर यूज़र का ईमेल है तो उसको कॉन्सोल लॉग करा दो और उसको बोल दो गॉट यूज़र ईमेल, वरना आप क्या करो, एक एल्स स्टेटमेंट लिख दो और यहाँ पे कॉन्सोल लॉग कर लेते हैं हम, कॉन्सोल लॉग, और बोल देते हैं डोंट हैव यूज़र ईमेल. अब कौन सा Code रन होगा, यही बहुत इंटरेस्टिंग बात है, और कैसे रन होगा और उसके बिहाइंड द सीन क्या होता है। तो हम इसको रन करते हैं और ट्रूथी को रन करते हैं तो गॉट द यूज़र ईमेल, ठीक है, कोई बड़ी बात है ही नहीं यहाँ पे, ठीक है। लेकिन अगर सपोज करिए ऐसा सिचुएशन था कि आपके पास ईमेल आया पर मैंने यहाँ पे कोई ट्रू वैल्यू नहीं लिखा, कोई फॉल्स वैल्यू नहीं लिखा, इसको कंडीशन को मैंने चेक नहीं करा कि यूज़र ईमेल इक्वल इक्वल है क्या किसी के, तो बस यहाँ पे वैल्यू थी मेरे पास तो बस मैंने चेक कर लिया क्या वो वैल्यू है और उसके हिसाब से मैंने रन कर दिया। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सिचुएशन है अगर आप सोचे तो। हमने कोई कंपैरिजन नहीं करा है और एक स्ट्रिंग को मान लिया गया है कि स्ट्रिंग ट्रू वैल्यू है, यही ट्रूथ ही वैल्यू है। जब आप मान लेते हैं, अज्यूम कर लेते हैं कि स्ट्रिंग के अंदर ट्रू वैल्यू है। अच्छा यही नहीं, अगर इस स्ट्रिंग के अंदर कोई वैल्यू ही नहीं होती तो क्या होता, देखते हैं रन करके इसको। तो डोंट हैव यूजर ईमेल, तो अगर यहाँ पे एम्प्टी स्ट्रिंग है तो ऑब्वियसली बात है मान लिया गया है कि वो फॉल्स है, तो स्ट्रिंग के अंदर कुछ है तो मान लिया गया है वो। अच्छा इसकी जगह अगर होता, मान लीजिए एरे होता एक, आ, तो क्या होता अभी यूज़र ईमेल के अंदर, तो मैं इसको रन करके देखता हूँ तो गॉट यूज़र ईमेल, तो एम्प्टी एरे है तो आपने उसको ट्रू मान लिया, एम्प्टी स्ट्रिंग है तो आपने उसको फॉल्स मान लिया। तो एक्चुअली में है क्या, कोई रूल है क्या या फिर कुछ भी मान लिया जाता है चलते टाइम? नहीं नहीं, उसका रूल है एक्चुअली में। हमारे पास इसको बोलते हैं ट्रूथी और फॉल्सी वैल्यू। ये मैं आपको सारा लिख के देता हूँ अभी, और इसी नोट्स के अंदर अगर आप लिख रहे हैं कहीं पे तो नोट्स लिख भी लीजिएगा ताकि आपको ईजिली समझ में भी आ जाए। तो मैं सारी ही वैल्यू यहाँ पे लिख देता हूँ कि कितनी ट्रूथी वैल्यूज़ होती है और कितनी फॉल्सी वैल्यूज़ होती है।
सबसे पहले जान लीजिए आपके पास जो फॉल्सी वैल्यूज़ होती है। ठीक है, कमेंट हम इसको कर देंगे, बट मैं सारी वैल्यू यहाँ पे लिख देता हूँ। तो सबसे पहले तो ऑब्वियस सी बात है फॉल्स भी एक फॉल्सी वैल्यू है, मतलब ऑब्वियस सी बात है कुल मिला के सारांश ये है कि किन किन वैल्यूज़ को फॉल्स अज्यूम किया जाता है। तो फॉल्स अपने आप में ही एक फॉल्सी वैल्यू है, तो उसको फॉल्स तो माना ही जाएगा। उसके अलावा जब भी आप ज़ीरो लिखेंगे तो ज़ीरो को हमेशा हम क्या मानते हैं, एक फॉल्सी वैल्यू। अच्छा, यहाँ पे क्या होता है, एक थोड़ी सी और चीज़ भी आती है, वैसे तो ज़्यादातर आप नहीं देखेंगे, नेगेटिव ज़ीरो को भी फॉल्सी वैल्यू माना जाता है। ये सिर्फ मोस्टली इंटरव्यूज़ वगैरह के लिए होता है। एक हमारे पास आपने याद हो तो बिग इंट हमने पढ़ा था, अगर आपको याद हो तो एक डेटा टाइप था हमारे पास ये बिग इंट। इसके अंदर क्या होता है, ज़ीरो एन लिखा जाता है। इस ज़ीरो एन को भी फॉल्सी वैल्यू ही माना जाता है। अच्छा, उसके अलावा क्या है, अभी हमने जस्ट देखा एम्प्टी स्ट्रिंग, इनको भी माना जाता है फॉल्सी वैल्यू। उसके अलावा हमारे पास ये हमारे महारथी कीवर्ड्स जिसको बोलते हैं नल और अनडिफाइंड, दोनों को फॉल्सी वैल्यू माना जाता है। और एक होता है एन ए एन जिसको बोला जाता है नॉट ए नंबर, तो इस नॉट ए नंबर को भी फॉल्सी वैल्यू जाना जाता है। बस दैट्स इट. इनके अलावा जो भी है वो सारे के सारे ट्रूथी वैल्यूज़ है या फिर ट्रू वैल्यूज़ हैं। जैसा कि अभी हमने देखा एम्प्टी पेरेंथीसिस था या एम्प्टी एरे था यहाँ पे, तो इसको गॉट यूजर ईमेल, तो इसको ट्रू माना गया है। मैं ट्रूथी वैल्यूज़ भी कुछ लिख देता हूँ यहाँ पे ताकि आपको समझने में आसानी रहे, बट इनका ध्यान रखिएगा, फॉल्स ज़ीरो है ही, नेगेटिव ज़ीरो को भी मानते हैं, ऑब्वियसली बात है नेगेटिव ज़ीरो आप यूज़ नहीं करेंगे, बट ठीक है इसको भी माना जाता है। बहुत बड़ा अलग डिस्कशन टॉपिक है, बहुत ही सी प्लस प्लस के अंदर कोड इंजन के बारे में जाते, वो अभी नहीं जाएंगे हम। बिग इंट भी हमारे पास एक डेटा टाइप है, बहुत रेयरली आप यूज़ करोगे, बट फिर भी आपको पता होना चाहिए इंटरव्यू के पर्सपेक्टिव से कि ज़ीरो एन जो होता है उसको भी हम फॉल्सी वैल्यू मानते हैं। ये आपके एम्प्टी स्ट्रिंग्स है उसको भी, नल को भी, अनडिफाइंड को भी और नॉट ए नंबर को भी। अच्छा जी, ये तो ठीक है, हमारे पास इतना आ गया। आ, लेकिन ट्रूथ ही वैल्यू कौन कौन सी है और कौन कौन सी वैल्यू आपको सरप्राइज कर सकती है? हाँ जी, आ, बाकी सब ऑब्वियसली बात है ट्रूथ ही वैल्यूज है, लेकिन कुछ वैल्यूज आपको सरप्राइज कर सकती है। वो सरप्राइज आप होंगे नहीं क्योंकि आप चैनल पे हैं, आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है, तो इसलिए नहीं होंगे। तो जो भी फॉल्सी नहीं है वो तो ऑब्वियसली बात है ट्रूथ ही है ही इनके अलावा। लेकिन स्ट्रिंग के अंदर अगर आप इस तरह से लिखेंगे कि हमारे पास एक स्ट्रिंग है और उसके अंदर मैंने ज़ीरो लिखा है, तो ये ट्रूथ ही वैल्यू है। ये कई बार लोगों को सरप्राइज करती है क्योंकि लोग सोचते हैं अच्छा ज़ीरो ज़ीरो देखते ही बोल देते हैं कि अच्छा वो तो फॉल्सी वैल्यू। नहीं, स्ट्रिंग के अंदर अगर ज़ीरो है तो वो ट्रूथ ही वैल्यू है। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, हाँ एक और इंटरव्यू के अंदर कई बार आता है, ये बताइए ट्रूथ ही वैल्यू है कि फॉल्सी वैल्यू है। ये ट्रूथ ही वैल्यू है क्योंकि आपने स्ट्रिंग के अंदर लिखा है। अब चाहे सिंगल कोट से लिखो चाहे डबल कोट से लिखो, ये भी ट्रूथ ही वैल्यू है। सिर्फ फॉल्स देखते ऐसे नहीं बोल देना कि अच्छा फॉल्स है तो फॉल्सी वैल्यू, नहीं नहीं, स्ट्रिंग के अंदर है, स्ट्रिंग के अंदर कहानी बदल जाती है। इसके अलावा एक और क्या होता है, ये आपकी स्ट्रिंग है, सिंगल कोट डबल कोट जैसे भी है, अगर आप इसके अंदर एक स्पेस दे देते हैं, ये भी ट्रूथ ही वैल्यू है। स्ट्रिंग के अंदर कुछ भी वैल्यू एक बार ऐड हो गई तो वो ट्रूथ ही है। जस्ट हमने अभी देखा कि हमारा एम्प्टी एरे जो है वो भी एक ट्रूथ ही वैल्यू है। इसी तरह से हाँ जी ऑब्जेक्ट भी सही पहचाना आपने, अगर एम्प्टी ऑब्जेक्ट है वो भी ट्रूथ ही वैल्यू है। इनफैक्ट सबसे जो ज़्यादातर लोगों को कंफ्यूज करता है या लोग जानते भी नहीं उसके बारे में, वो है कि इस तरह से फंक्शन अगर डिक्लेयर है तो वो भी ट्रूथ ही वैल्यू है। ये बोला जाता है एम्प्टी फंक्शन। इस फंक्शन के अंदर कोई पैरामीटर नहीं है, कोई इसके अंदर एग्जीक्यूशन Code नहीं है, कोई इसके अंदर कुछ भी नहीं हो रहा है। तो ये हमारे पास इस तरह की वैल्यूज़ है। तो गौर से देखिएगा, ये जो ज़ीरोज़ हैं ये है, ये केवियट पॉइंट्स होते हैं। का, काफ़ी आगे जाके जब हम प्रोजेक्ट्स वगैरह करेंगे तो उसमें आपको मिलेगा कि किस तरह से वैल्यूज़ होती हैं। तो कभी भी एरे को इस तरह से यूज़ मत करिएगा। अगर आपके पास एरे है तो एरे को चेक करने का तरीका अलग होता है, मैं आपको बता ही देता हूँ किस तरह से। तो अभी हमने क्या कर रखा है, यूज़र ईमेल के अंदर हमने लिख रखा है एम्प्टी एरे। तो इसको अगर आपको चेक करना हो कभी भी तो इस तरह से इफ़ कंडीशन लिखिए, एरे का नाम लिखिए, क्या नाम है हमारे एरे का, यूज़र ईमेल, जो कि होना नहीं चाहिए था ये एरे, बट ठीक है। तो इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, सिंपली आप इसकी लेंथ को, प्रॉपर्टी को कॉल कर लीजिए और उप्स, ये हमने लेंथ प्रॉपर्टी को यहाँ पे कॉल किया और इसको आप चेक कर लीजिए ट्रिपल इक्वल से ज़ीरो से कि क्या हमारे पास जो यूज़र ईमेल पता होना चाहिए आपको उसका डेटा टाइप एरे है क्या। अगर एरे है तो उसकी लेंथ प्रॉपर्टी में ज़ीरो कॉल कर लीजिए और फिर यहाँ पे हम कॉन्सोल लॉग लिख सकते हैं और यहाँ पे बोल सकते हैं कि सिंपली एरे is empty. तो इसको जब हम रन करेंगे, ऑब्वियसली बात है, तो क्या होगा, हमारे पास एरे is empty आ गया है। तो इस तरह से डायरेक्ट हम चेक नहीं कर सकते हैं, उनको चेक करने का तरीका होता है। अच्छा, कई बार लोग कंफ्यूज होते हैं, ऑब्जेक्ट्स अगर एम्प्टी आ गए तो हम कैसे चेक करेंगे। तो ऑब्वियसली बात है, एरेज के अंदर, सॉरी javascript के अंदर अगर ऑब्जेक्ट भी आते हैं तो भी आप चेक कर सकते हैं। तो इसको बोलते हैं हम एम्प्टी ऑब्जेक्ट। ये लीजिए आपका एम्प्टी ऑब्जेक्ट आ गया। अब इसको कंडीशंस में अगर चेक करना है तो किस तरह से चेक करेंगे, बहुत ही आसान है। हमने आपको अगर याद हो तो ऑब्जेक्ट्स के बारे में काफ़ी डिटेल पढ़ा था और भी आगे जाके पढ़ेंगे। तो आप सीधे कॉल कर लीजिए इस ऑब्जेक्ट को कैपिटल ओ से और उसके अंदर क्या करिए, उसकी कीज़ को चेक कर लीजिए। ये जो कीज़ है और इस तरह से आप लिखेंगे तो क्या होता है, आपके पास एंड ऑफ द डे एक एरे हो, बन के आ जाता है कीज़ का। तो मैंने यहाँ पे अपना ऑब्जेक्ट पास कर दिया, एम्प्टी ऑब्जेक्ट। अभी जो इस सिचुएशन में है ये क्या है, ये पूरा का पूरा आपको रिटर्न करेगा एक एरे। अब एरे मिल गया है तो मैंने अभी जस्ट सीखा था कि मैं उसके ऊपर एक dot length property calculate call कर सकता हूँ और उसको मैच कर लूँगा ज़ीरो से। तो इससे मुझे पता लग जाएगा कि मेरा ऑब्जेक्ट जो है वो एम्प्टी है या नहीं है। तो ये बहुत ही कॉमन प्रैक्टिसेस हैं। तो इससे मैं कह सकता हूँ ऑब्जेक्ट is empty और ऑब्वियसली बात है इसको पूरा स्ट्रिंग में रैप कर देते हैं। ये लीजिए, कर दिया। बोला था ना बहुत ही आसान है, इतना कुछ डिफिकल्ट है ही नहीं। तो अब आपको पता है कि आप ऑब्जेक्ट को कैसे डिटेक्ट कर सकते हो एम्प्टी है या नहीं, एरे को भी डिटेक्ट कर सकते हो एम्प्टी है या नहीं, और इस तरह से वैल्यूज़ को हम आ, देख सकते हैं। अच्छा, कुछ और मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज़ें यहाँ पे बता देता हूँ। थोड़ा सा उसके लिए हम डायरेक्टली कंसोल पे जाएंगे क्योंकि इतना ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं, बट आपको पता होना चाहिए बस इसीलिए। तो कंसोल में जाते हैं यहाँ पे। अच्छा, ये ध्यान रखिएगा, मैं जब फॉल्स को कंपेयर करता हूँ डायरेक्टली इक्वल्स ज़ीरो से तो नोटिस करिए ट्रू आया है। तो ये थोड़ी सी इक्वलिटी का कंपैरिजन होता है कि फॉल्स को अगर आप इक्वल इक्वल कंपेयर करते हैं ज़ीरो से तो वो ट्रू है क्योंकि उसको माना जाता है। लेकिन फॉल्स को जब आप कंपेयर करते हैं एम्प्टी इससे तो भी आपके पास ट्रू आता है। और इसी तरह से ज़ीरो को जब आप कंपेयर करते हैं कि एम्प्टी से तो ये भी ट्रू है हमारे पास। तो इन तीनों ट्रू स्टेटमेंट का अभी आपको मीनिंग इतना नहीं लगेगा कि इंपॉर्टेंट है या नहीं है, बट ये बस ध्यान रखिएगा, कई बार कुछ इंटरव्यू क्वेश्चंस या कई जगह आगे जाके कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग वगैरह करेंगे तो वहाँ पे इनका थोड़ा सा इंपैक्ट आपको मिल जाएगा। अगर आपको समझ में आया ठीक है, नहीं आया इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है क्योंकि हम इतना इसके ऊपर इंटरेस्टेड नहीं है। बस आपको जनरल नॉलेज की तरह तौर पे पता होना चाहिए कि क्या बेसिक्स है और कैसे उनको करना है। ठीक है, ये तो हो हमारा बेसिक कि किस तरह से ट्रूथी और फॉल्सी वैल्यूज़ होती है। अच्छा, तो इतना तो आपको आ गया है समझ में। अब थोड़ी सी आपकी मेमोरी को वापस लेके जाते हैं क्योंकि ये तो बहुत ही आसान था, आपको अच्छे समझ में आ गया है। अगर आपको याद हो तो हमने यहाँ पे वन और इसके अंदर हमने कुछ डिस्कशन किया था एंड और और ऑपरेटर का। तो ये बोलते हैं हमारे लॉजिकल ऑपरेटर। एंड का सिंपल मतलब है कि जितनी भी कंडीशंस है वो सारी की सारी ट्रू आनी चाहिए। और का मतलब है कि सिर्फ एक भी कंडीशन अगर यहाँ पे ट्रू है तो मैं अपना काम करूँगा, उस कंडीशन के अंदर जाऊँगा। तो इसी तरह से एक और इंटरेस्टिंग यहाँ पे टॉपिक आता है, मैं वापस से वन डॉट के अंदर लिख रहा हूँ या फिर ट्रूथी के अंदर ही लिख देते हैं हम इसको ताकि फ्लो आपको पता रहे। और ये जो है इसको बोलते हैं नलिश कोलेसेंस ऑपरेटर। हाँ जी, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स नाम है, थोड़ा सा इसका वर्किंग भी थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन आपको मैं समझा देता हूँ। यहाँ पे जितना भी आपको देखना है वो सारा का सारा आपको देखना है दो ही कीवर्ड के ऊपर, एक तो नल और एक अनडिफाइंड के ऊपर। सारी कहानी इन्हीं दोनों के ऊपर टिकी रहती है। अच्छा, ये ऑपरेटर होता क्या है और करता क्या है वो भी बताते हैं। तो सपोज करिए यहाँ पे एक वैल्यू ले लेते हैं जिसका नाम दे देते हैं वैल वन, ठीक है। और उस वैल वन के अंदर मैंने क्या है कुछ भी असाइन नहीं करा है, ठीक है। एक मिनट के लिए देख लीजिए बस, बहुत ही आसान है, आपको समझ में आ जाएगा। अब क्या है कि मेरे को इस वैल वन के अंदर कुछ वैल्यू असाइन करनी है, तो ठीक है, तो कैसे असाइन करूँगा? मैंने लिखा एक इक्वल साइन और यहाँ पे लिखा कि सपोज करिए उसके अंदर वैल्यू क्या जानी है, या तो जाएगी फाइव और मैंने यहाँ पे दिए दो क्वेश्चन मार्क, एक नहीं दो क्वेश्चन मार्क, और दिया है टेन। तो अब आप बताइए कि वैल्यू एक्चुअली में है कौन सी उसके अंदर। तो कौन सा लॉग हम करके देखते रहेंगे मल्टीपल टाइम्स ताकि हमें पता रहे कि उसके अंदर अभी लास्ट वैल्यू क्या है। ये हमने लिखा वैल वन और इसको ही प्रिंट कर लेते हैं डायरेक्ट। तो अभी देखा हमने वैल्यू उसके अंदर गई है फाइव, ठीक है, आसान था। अब आप कहेंगे कि ये जो ऑपरेटर है ये लगाने का सेंस ही क्या हुआ अगर वो फर्स्ट वैल्यू ही जो फाइव है वो ही उसके अंदर जानी थी। कई बार क्या होता है जब आप डेटाबेस से कॉल करेंगे या स्पेशली कुछ फायर बेस वगैरह इन सब का यूज़ करेंगे, ऐप राइट का यूज़ करेंगे, तो आपको क्या है डायरेक्टली आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, आपको दो वैल्यूज़ मिलती है। तो चांसेस है कि हो सकता है आपके पास नल रिस्पॉन्स आ जाए या हो सकता है रिस्पॉन्स आए ही ना, अनडिफाइंड आ जाए। तो उस केस में आपका पूरा का पूरा कोड स्ट्रक्चर परेशान हो सकता है।
तो उस केसेस के लिए स्पेशली ये बनाया गया है कि वैल्यूज़ को आपको ट्रीट करना है कि अच्छा नल हो तो उसके अंदर नल असाइन कर लो ताकि मैं उस हिसाब से केस को एडजस्ट कर लूँ। अनडिफाइंड हो तो ठीक है, वरना अगर कोई वैल्यू आ रही हो तो वो वैल्यू असाइन कर दो। तो उस स्पेशल केस के लिए जो कि आप डेटाबेस में आगे जाके पढ़ेंगे तो आपको आ जाएगा, बस ध्यान रखिएगा कि ये चलता कैसे है। मैं आपको एक दो और एग्जाम्पल देता हूँ तो ये और क्लियर हो जाएगा आपके अंदर। अब यहाँ पे मैंने क्या करा, वापस से बोला है कि ये जो वैल वन है इसके अंदर वैल्यू असाइन करनी है तो वैल्यू कौन सी असाइन होगी। तो सपोज करिए मैंने यहाँ पे लिखा नल और लिखा क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क और यहाँ पे लिख दिया मैंने सपोज करिए टेन। तो इसको हम कमेंट कर देते हैं। तो अब बताइए कौन सी वैल्यू असाइन होगी, क्योंकि पुराने लॉजिक के हिसाब से तो जो पहले आता है वो असाइन हो जाता है। तो इसको रन करके देखते हैं। तो इसके अंदर क्या असाइन हो गया, टेन। तो ये जो नल कोलेसेंस ऑपरेटर है ये बेसिकली काम क्या करता है कि अगर नल वैल्यू आई है तो उसका सेफ्टी चेक कर दे, क्योंकि नल के बेसिस पे हो सकता है कुछ प्रोग्राम रन ना करे या कुछ आगे जाके प्रॉब्लम आ जाए। तो बड़ी केयरफुली ये डिज़ाइन किया गया है, नया ऑपरेटर है। तो इसके अंदर अगर वैल्यू नल है तो ऑब्वियस सी बात है ठीक है, या तो नल असाइन कर दो या फिर अगर वैल्यू आ गई है, अभी तो यहाँ पे टेन दिख रहा है बट एक्चुअली में टेन नहीं होगा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, कॉम्प्लेक्स फंक्शन लगा देते हैं। वो फंक्शन कोई डेटाबेस कॉल कर रहा है, वहाँ से वैल्यू आ रही है, अगर वैल्यू आई है तो ठीक है, वरना नल असाइन कर दो ताकि मैं उस हिसाब से हैंडल कर लूँ आगे की सिचुएशन को। तो इस तरह से उसको दिखाया जाता है। सेम ही केस आपके पास और भी है, इसको कमेंट कर देते हैं। तो सपोज करिए अगर आप कहते हैं कि वार वन है यहाँ पे, उसके अंदर या तो अनडिफाइंड अनाउंस कर दो, अनडिफाइंड सेट कर दो, या फिर जो भी आपके पास मेथड से फंक्शन से कॉल से वैल्यू आई है, सपोज करिए यहाँ पे आपके पास 15 वैल्यू आई है, तो अब आपको पता ही लग गया होगा कि क्या वैल्यू उसके अंदर असाइन करनी है। तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे हमारे पास वैल्यू आ गई है अनडिफाइंड। हाँ जी, थोड़ा सा चक्री में आ गए कि ये कैसे हो गया, हमने तो एक्सपेक्ट किया था कि वापस से 15 वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पे एक्चुअली में थोड़ा सा प्रॉब्लम ये हुआ है कि मैंने यहाँ पे आ, ये थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया। आप परेशान मत होइए, लॉजिक वही है, सेम ही है हमारे पास, इतना परेशान मत हो जाया करिए, कभी कभी हम भी मजाक कर लेते हैं। तो हमारे पास वैल्यू 15 आ गई है, लॉजिक वही है, अभी भी सेम है। तो ये जो नल कॉल्सेंस ऑपरेटर है ये सिर्फ नल और अनडिफाइंड के लिए बना है। अच्छा, इसकी एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि हम यहाँ पे कमेंट कर देते हैं इसको। तो यहाँ पे आपको एक और मैं केस और बता देता हूँ, वैसा आप करेंगे नहीं ऐसा केस, बट फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सपोज़ करिए वैल्यू है और आपने कुछ फंक्शंस लिखे हैं। सपोज़ करिए फर्स्ट फंक्शन आपको नल रिटर्न करता है, फिर आपने कोई सेकंड और फंक्शन लिखा वो आपके पास टेन रिटर्न कर देता है, और फिर आपने एक और यहाँ पे लिखा तो वो फंक्शन आपको फिफ्टीन रिटर्न करता है। तो इस केस में क्या होगा, जब अगर आपने नल कोलेसेंस ऑपरेटर यूज़ किया है तो जो भी फर्स्ट वैल्यू इसको यहाँ पे मिल गई है वही वैल्यू इसके अंदर असाइन हो जाती है। तो बड़ा ही ईजी सा था, बेसिक्स है, ऐसा कुछ डिफिकल्ट है नहीं। यहाँ पे हम ट्वेंटी इसको लिख देते हैं ताकि पता तो लगे एक्चुअली में वैल्यू कौन सी असाइन हो रही है, तो तब भी टेन ही वैल्यू असाइन होती है। तो बड़ा ही बेसिक है आ, किस तरह से नल कोलेसेंस ऑपरेटर काम करता है। बेसिकली एक हमारा फॉल बैक है कि अगर एरर्स आए तो हम किस तरह से उनको हैंडल करें, या फिर एरर की जगह अगर हम कोई वैल्यू असाइन करना चाहें तो वो वैल्यू कैसे असाइन हो। तो बहुत ही बेसिक्स है किस तरह से ही होता है।
तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। एक छोटा सा यहाँ पे और इसी तरह का ऑपरेटर मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि अक्सर लोग उस ऑपरेटर में भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो नल कोलेसेंस ऑपरेटर या नलिश कोलेसेंस ऑपरेटर और जो टर्नरी ऑपरेटर है वो दोनों अलग अलग चीज़ है, ठीक है। इनका ज़रूर ध्यान रखिएगा, इसीलिए मैं इनको एक साथ यहाँ पे कवर कर रहा हूँ। ये है हमारा टर्नरी ऑपरेटर, ये हमारा इफ एल्स का छोटा सा सिंटैक्स है। तो हम लिखते हैं यहाँ पे सीधा क्या ही कंडीशन, और उसके बाद लगाते हैं क्वेश्चन मार्क, और यहाँ पे हम लिखते हैं अपनी ट्रू स्टेटमेंट्स जो भी एग्जीक्यूट आप करवाना चाहते हैं, फिर लिखते हैं कोलन और यहाँ लिखते हैं फॉल्स। तो अक्सर लोग ये जो क्वेश्चन मार्क है इसको देख के सोचते हैं अच्छा ये भी इसी तरह से एक्ट करता होगा। नहीं, इसका डिज़ाइन अलग है, इसका पैटर्न अलग है, इसका गोल अलग है कि क्या आप एक्चुअली में करना चाहते हैं, इसका गोल एकदम अलग है। तो ये आपके होते हैं टर्नरी ऑपरेटर। एक मैं आपको टर्नरी ऑपरेटर यहाँ पे यूज़ करके दिखा देता हूँ कि बेसिक है, बहुत ही आसान है। तो सीधे ही आप कंडीशन चेक कर सकते हैं। तो सपोज़ करिए मैंने यहाँ पे बनाया आपके लिए कॉन्स्ट और यहाँ पे बनाया आइस आइस टी प्राइस और प्राइस रख दी वहाँ पे हंड्रेड। तो आपको सीधे ही चेक करना है, तो आप क्या कर सकते हैं, सीधे आइए यहाँ पे और बोल दीजिए कि मुझे चेक करना है आइस टी की प्राइस, और आइस टी की प्राइस अगर ग्रेटर देन इक्वल टू होती है अगर 80 से, तो हम क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन मार्क लगा के हमारा ट्रू स्टेटमेंट लिख सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कॉन्सोल डॉट लॉग और यहाँ पे लिख सकते हैं लेस देन 80, और यहाँ पे सीधा एक कोलन लगा के आप अपना अगला स्टेटमेंट लिख सकते हो, जिसमें लिख सकते हैं कॉन्सोल डॉट लॉग और सीधा ही हमने लिख दिया मोर देन 80। तो ये आपका बेसिक हो गया, एक ही लाइन में आपका पूरा स्टेटमेंट हो गया कि क्या आपका सही है क्या गलत है वहाँ पे। तो बहुत ही आसान है, बेसिक सा हो जाता है। तो ये जो ऑपरेटर है ये बिल्कुल अलग है, इसको भी रन करके हम देख लेते हैं, बड़ा ही आसान है, इतना कुछ डिफिकल्ट है ही नहीं। तो लेस देन 80 हमारे पास आ गया है यहाँ पे, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ये ट्रू स्टेटमेंट है एक्चुअली में। तो अगर प्राइस ग्रेटर देन 80 है जो कि है, तो हमारा ट्रू स्टेटमेंट। तो एक्चुअली में हमें चेक तो ये करना चाहिए था कि प्राइस लेस देन 80 है क्या, क्योंकि प्राइस तो 100 है, तो हमें ज़्यादा और समझ में आएगा। बट आप समझ गए कि किस तरह से मैं बताना चाह रहा हूँ यहाँ पे। अभी मेरे पास मोर देन 80 प्रिंट हो गया है। तो मैंने चेक करा कि प्राइस 80 से कम है क्या, अगर कम होती तो ये प्रिंट हो जाता, अब क्योंकि कम नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है ये प्रिंट हो गया है। तो ये बहुत ही बेसिक से है, कुछ हमने कंडीशनल फ्लोज के बारे में जाना, काफ़ी कुछ जाना है इस वीडियो के अंदर। एक छोटा सा मैं आपको समरी यहाँ पे वापस से देता हूँ ताकि आपके लिए और आसान रहे, ठीक है। तो सबसे पहले हमने जाना कि ऑल टाइम पे हम सारा Code एग्जीक्यूट नहीं करना चाहते, हमें चाहिए कंट्रोल कि कुछ सिचुएशन हो तो ये कंट्रोल हो एग्जीक्यूट हो, कुछ सिचुएशन हो तो ये कंट्रोल एग्जीक्यूट हो। तो हमने एग्जांपल्स देखे, यूज़र लॉग्ड इन है टेम्परेचर के बेसिस पे कि टेम्परेचर हमारे पास ज़्यादा है तो ये करो, टेम्परेचर कम है तो ये करो। इसी तरह से हम आगे जाके एग्जाम्पल देखेंगे यूज़र रेटिंग का, अगर यूज़र ने वन रेटिंग दी है तो उसको ये मैसेज दो, टू रेटिंग दी है तो ये मैसेज दो, फाइव रेटिंग दी है तो ये मैसेज दो। तो आप सारी रेटिंग्स वगैरह चेक कर सकते हैं।
उसके बाद हमने देखा कि किस तरह से कंडीशन के अंदर हम वैल्यूज़ को ट्रू या फॉल्स लेके आते हैं। तो ऑब्वियसली बात है क्वेश्चन पूछना पड़ेगा, कंपेयर करना पड़ेगा किसी से कि आप छोटे हो, क्या आप बड़े हो, क्या आप ज़्यादा हो, कम हो, तो उन्हीं का जवाब हमें इन ऑपरेटर से मिलता है। Less than, greater than, less than equal to, less than greater than, इस तरह से हमारे पास आते हैं। ट्रिपल इक्वल के बारे में भी हमने देखा कि ये आपका सिर्फ ना कि वैल्यू चेक करता है, बस उसके टाइप को भी चेक करता है। उसके बाद हमने देखा सिंपली बेसिक कि किस तरह से हमारे पास स्कोप होता है, स्कोप के अंदर जो भी डिक्लेयर हो गया वो स्कोप के अंदर ही रहता है, बाहर नहीं आता है। उसके बाद हमने देखा कि बाहर अगर लिखते हैं तो किस तरह के एरर्स आते हैं। फिर हमने यहाँ पे देखा कि हाँ एक और सिंटैक्स है, कॉमा लगा के हम मल्टीपल लाइंस भी लिख सकते हैं, हमें कर्ली ब्रेसेस की भी ज़रूरत नहीं है। तो कर्ली ब्रेसेस नहीं है तो एक लाइन तक लिखते हैं जब तक तो ठीक है, लेकिन अगर आप ऐसे कॉमा लगा के लिखते हैं तो ठीक बात नहीं है। उसके बाद हमने देखा कि ठीक है, इफ़ के साथ साथ एक कीवर्ड आता है एल्स if भी, तो आप एल्स लगा के मल्टीपल कंडीशन चेक कर सकते हैं, ये भी हमने करके देखा था। उसके बाद हमने देखा ये मल्टीपल चेकिंग्स कि मुझे एक कंडीशन नहीं मल्टीपल कंडीशंस चेक करनी है। तो एंड का मतलब है कि सारी कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, और यहाँ पे और का मतलब है एक भी ट्रू हो तो काम चल जाएगा। तो ये हमने बेसिक देखा था फर्स्ट। उसके बाद हम स्विचेस पे आए थे, क्योंकि बहुत सारा कई बार चेक करना होता है। अब जैसे रेटिंग की ही बात कर लीजिए तो वन से लेके फाइव तक या वन से लेके टेन तक तो if else लिखते लिखते परेशान हो जाते हैं। तो उस केस में हम स्विच एंड केस यूज़ करते हैं और हम कंपेयर करते हैं की से। तो ये हमारी मंथ की है, अब चाहे इसके अंदर नंबर हो, चाहे स्ट्रिंग हो या चाहे कोई और डेटा टाइप हो, उन सबको यहाँ से केस मैच हो जाएगा। हमने थोड़ी सी बात करी ब्रेक की भी, क्या लैंग्वेज का एक छोटा सा फ्लॉ है कि उसके बाद सारे ही वाटरफॉल की तरह एग्जीक्यूट हो जाते हैं, तो उसके लिए हम ब्रेक कीवर्ड यूज़ करते हैं एक्सेप्ट डिफ़ॉल्ट। अगर कुछ भी केस मैच नहीं करेगा तो ऑब्वियसली बात है डिफ़ॉल्ट कोड तो रन होगा ही होगा, बड़ा ही बेसिक सा था। उसके बाद हमने थोड़ी इंटरेस्टिंग चर्चा करी हमारी ट्रूथी और फॉल्सी वैल्यू पे। एक एग्जाम्पल हमने देखा था कि यूज़र का ईमेल अगर है तो कैसा आउटपुट आएगा, एम्प्टी स्ट्रिंग है तो कैसा आउटपुट आएगा, एम्प्टी एरे है तो कैसा आउटपुट आएगा। तो हमारी चर्चा रही इसके बाद ये फॉल्सी वैल्यूज़ पे, तो फॉल्स, जीरोस, ये सारे हमने देखे कि कौन कौन सी फॉल्सी वैल्यूज़ होती है, कौन कौन सी ट्रूथी वैल्यूज़ होती है। फिर हमने जाना कि अच्छा एरे आ गया तो उसको कैसे चेक करूँ एम्प्टी है या नहीं, ऑब्जेक्ट आ गया तो उसको कैसे चेक करूँगा एम्प्टी है या नहीं, क्योंकि आगे जाके करना पड़ेगा हमें, जब हम ए पी आईज़ वगैरह और कुछ डिटेल में बनाएंगे तब ये सब चेक करने पड़ेंगे। एक हमने इंटरेस्टिंग थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा टॉपिक पढ़ा था जिसका नाम था नलिश कोएलेसेंस ऑपरेटर। इसके अंदर बस बात इतनी सी है कि हम कई बार मल्टीपल फंक्शंस, अभी यहाँ पे आपको डायरेक्ट वैल्यूज़ दिख रही है इसलिए थोड़ा सा समझने में प्रॉब्लम हो रही है, आगे जाके देखेंगे कि इतनी आसानी से वैल्यूज़ नहीं आ जाती, यहाँ पे रिटर्न वैल्यूज़ आती है। कोई फंक्शन एग्जीक्यूट हुआ है, उसने क्या वैल्यू दी है, तो हो सकता है कई बार वो फंक्शन हमारे कंट्रोल में ना हो, थर्ड पार्टी का हो, फायरबेस का हो, ऐप राइट का हो, वो हो सकता है रिटर्न में आपको नल कर दे। अब इसके अंदर मैं नल नहीं लेना चाहता, तो मैं नल नहीं लेना चाहता तो मैं क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क लगा के कोई और फंक्शन एग्जीक्यूट करके अंदर उसके अंदर वैल्यू लगा दूं, या फिर मैं उसके अंदर कोई और फ्लैग वैल्यू डाल दूं ताकि मेरे को पता रहे क्या करना है क्या नहीं करना। क्योंकि ये माना जाता है कि अगर आपके प्रोग्राम में किसी में भी नल या अनडिफाइंड है तो ये ठीक बात नहीं है, क्योंकि आपको पता नहीं कि वो वैल्यू कैसे आई है। तो नल और अनडिफाइंड से अच्छा है आप कोई फ्लैग वैल्यू डाल दीजिए, ट्रू डाल दीजिए, फॉल्स डाल दीजिए। तो उसके लिए बेसिक हम नल कोएलेसेंस ऑपरेटर यूज़ करते हैं। चिंता मत कीजिए, आगे जाके प्रोजेक्ट्स आएंगे तब आपको समझ में आ जाएगा।
उसके बाद हमने फाइनल देखा हमारा टर्नरी ऑपरेटर, जो बहुत बेसिक्स था। कई लोग इसको कंफ्यूज कर जाते हैं नल कोएलेसेंस से, आप मत करिएगा क्योंकि एक क्वेश्चन मार्क दो क्वेश्चन मार्क में काफ़ी अंतर है। तो बस इतना ही देखना था हमें, बहुत ही बेसिक सा था, काफ़ी लंबा लेक्चर हुआ बट काफ़ी मज़ा आया। तो ये हो गए आपके कंप्लीट। हाँ जी, आपके जितने लॉजिकल कंट्रोल होते हैं या फिर कंट्रोल फ्लोज होते हैं, एक ही वीडियो में हमने कर दिए पूरे कंप्लीट। उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। आने वाले वीडियोस भी इसी तरह से बेसिक्स रहेंगे, उसके अंदर इतना ज़्यादा कुछ होता नहीं क्योंकि अब हमें javascript ख़त्म करनी है फटाफट ताकि हम प्रोजेक्ट्स कर पाएँ। तो ये सारी जो आपकी प्रैक्टिस है वो अपने आप प्रोजेक्ट्स में हो जाएगी। चलिए, अच्छा लगा आपसे मिलके, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियोस को शेयर नहीं कर रहे हैं आप लोग, शेयर करेंगे तभी तो मुझे मज़ा आएगा। तो चलिए शेयर करिए फटाफट वीडियो को और मिलते हैं अगले वीडियो में।